मुख्यमंत्री ने विधानसभा के अंदर ये माना कि हमारे राज्य में बेरोजगारी दर जो है आठ दशमलव आठ प्रतिशत है। उस हालात में आपको युवाओं के सामने जाकर पार्टी की बात कहनी है।
आज युवा अपना नए नए स्टार्टअप कर रहे हैं, तो ये एक अलग बढ़ता और उभरता भारत है।
लेकिन इस बदलते भारत में हरियाणा के चौदह लाख युवा ऐसे हैं जो खुद को रजिस्टर कराते हैं बेरोजगार के रूप में सरकार के पोर्टल पर। आज की तारीख में हरियाणा का युवा पलायन की तरफ अग्रसर हो गया है।
भेड़ चाल कहेंगे हम। आज उनके माँ बाप को भी ये एहसास हुआ है कि ये सरकार जो है काबिल बच्चों को ही नौकरियों पे रख रही है।
आप ये कह रहे हैं कि जो विदेश जा रहे हैं वो काबिल नहीं थे?
नहीं, नहीं, काबिल मैं वो नहीं कह रहा हूं।
अगर दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में दुष्यंत चौटाला साथ ना आते तो सरकार बनना मुश्किल था।
इस विषय पे संगठन नहीं पड़ता, क्योंकि सभी पार्टियों को ये रहता है कि वो अपने आप से और अपने परिवार से बाहर ही निकल पाए। यही नहीं समझ में आ रहा कांग्रेस किसको कहें। एक बाप बेटा दोनों वो कहते हैं कि भी मुख्यमंत्री भी हम बनेंगे, उप मुख्यमंत्री भी हम बनेंगे। अपने आप को जो लगता है कि सबसे सेफ जोन है उसी सेफ जोन में क्यों झोंकते हो? तो मैं तो यही कहता हूं कि भी वो दी पंचर है।
अभी चुनाव का साल शुरू हुआ और किसानों ने एक बार फिर से कह दिया कि हम तो दिल्ली जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का यह दावा है कि वो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और इसी पार्टी का युवा मोर्चा हरियाणा में जिन्हें इस युवा मोर्चा को संभालने की कमान मिली है, वो आज हमारे साथ खास मेहमान के तौर पर हमारे साथ मौजूद हैं Yogender Sharma. Yogender Sharma उनका पूरा नाम है, प्यार से उन्हें योगी कहते हैं लोग, और हरियाणा के इन योगी का हम स्वागत करते हैं News18 Haryana में। सर बहुत बहुत स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद गगन जी, और News18 के सभी साथियों को अभिनंदन, स्वागत आप सभी साथियों का।
योगी जी, सबसे पहले तो ये जिम्मेदारी जो आपको मिली है हरियाणा में, एक तो हरियाणा का युवा और उसे फिर भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष के रूप में संभालना, एक मार्गदर्शन देना, उसे इकट्ठा करना, इस इस जिम्मेदारी को लेकर पहले बताइए किस तरह से यहां तक का सफर रहा संक्षेप में।
मेरी शुरुआत दो हज़ार आठ युवा मोर्चा के मंडल अध्यक्ष के नाते हुई और धीरे धीरे जिला में काम करते हुए प्रदेश में महामंत्री का दायित्व निभाया पीछे, और पार्टी ने मुझ पर विश्वास दिखाया और आज प्रदेश की कमान युवा मोर्चे की मुझे दी है। तो मैं यशस्वी मुख्यमंत्री जी का, हमारे प्रदेश अध्यक्ष नायब सिंह सैनी जी का, प्रभारी विप्लव देव जी का, उन तीनों लोगों का बहुत बहुत आभारी हूँ कि उन लोगों ने मेरा चयन किया। एक जिम्मेदारी मुझ पे चुनावी वर्ष के अंदर दी है।
दोनों चुनाव बिल्कुल सामने हैं, चाहे लोकसभा का चाहे विधानसभा का। युवा मोर्चा ने अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए अपनी तैयारी कर ली है। 10 की 10 लोकसभा की सीटें जीतकर उसके अंदर सबसे बड़ी जिम्मेदारी, अहम रोल युवा मोर्चा निभाने वाला है।
ठीक, लेकिन ये जिम्मेदारी आपको एक ऐसे वर्ष में दी गई है जिसमें चुनावी वर्ष तो है ही, पर अभी हाल फिलहाल में मानसून सत्र हुआ और मुख्यमंत्री ने विधानसभा के अंदर ये माना कि हमारे राज्य में बेरोजगारी दर जो है आठ दशमलव आठ प्रतिशत है, और ये आंकड़ा जब वो मानते हैं और ये नेशनल आंकड़े से भी ज्यादा है, राष्ट्रीय बेरोजगारी दर से भी ज्यादा है, उस हालात में आपको युवाओं के सामने जाकर पार्टी की बात कहनी है, कितना बड़ा चैलेंज?
चैलेंज है जरूर, लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि भी सिर्फ युवा आज वो पहले वाला युवा नहीं रहा कि भी सिर्फ सरकारी नौकरी की तरफ भागता है, वो अपने स्टार्टअप के माध्यम से आज नौकरी देने वाला युवा बन गया है। एक आधुनिक युवा है और इस युवा को ठीक है, आदरणीय मनोहर लाल जी ने पिछले 10 सालों के अंदर 1.5 लाख से अधिक युवाओं को नौकरी देने का काम किया और परसों ही 20,000 नए युवाओं को सरकारी नौकरी दी है। लेकिन आज युवा आप ये देखोगे अपना नए नए स्टार्टअप कर रहे हैं। भारतवर्ष के अंदर 1 करोड़ से अधिक नए स्टार्टअप जो युवाओं ने शुरू किए हैं, तो ये एक अलग बढ़ता और उभरता भारत है, बदलता भारत है।
लेकिन लेकिन इस बदलते भारत में हरियाणा के चौदह लाख युवा ऐसे हैं जो खुद को रजिस्टर कराते हैं बेरोजगार के रूप में सरकार के पोर्टल पर कि हम बेरोजगार हैं, हमें हमारे पास एक क्वालिफिकेशन है, हमें रोजगार मिलना चाहिए। उसमें से पिछले तकरीबन नौ साल में एक से डेढ़ लाख नौकरियां सरकार ने दी, राज्य सरकार ने दी, लेकिन बाकियों का क्या? सवाल उन युवाओं का है, क्योंकि आपको जब युवा मोर्चा के अध्यक्ष के रूप में उनके पास जाना है तो उन्हें जाकर आप क्या कहेंगे?
देखो, कौशल के माध्यम से भी बहुत सारे युवाओं को नौकरी देने का काम सरकार ने किया है और आज आप पोर्टल पे करेंगे, नित रोजाना युवाओं को नौकरियां कौशल के माध्यम से दी जा रही है। सरकार जितनी स्थान पर व्यक्ति की जरूरत है उतने लोगों को तो काम देगी, लेकिन इसी के साथ तकनीकी शिक्षा के माध्यम से लोगों को तैयार कर रही है। एक बहुत बड़ी योजना केंद्र लेकर आया है, भगवान विश्वकर्मा योजना, जिसके माध्यम से व्यक्तिगत जाति के जो लोग हैं उन लोगों ने जो अपना जो पारिवारिक उनका खानदानी काम था उसको छोड़कर उससे दूर हो रहे थे, उन लोगों को वापस उस खानदानी कामों के ऊपर लेकर आए तो उनको लोन देने का काम कर रहे हैं। 3 लाख तक का लोन दे रहे हैं उस योजना के माध्यम से और किसी गारंटी के बिना दे रहे हैं, किसी कागज की कोई आवश्यकता नहीं है। 15 दिन की ट्रेनिंग उनको लोगों को दी जा रही है ताकि वो आज की पहले जो काम करते थे आज की लोगों की ज़रूरत क्या है उस ढंग से उनको तैयार करके उनको तीन लाख तक का लोन देने का काम सरकार कर रही है।
एक हरियाणा के लोग ये शिकायत भी करते हैं कि जी 2014 से पहले एक ट्रेंड नहीं था हरियाणा में कि हर युवा ये सोचता था कि बाहर जाया जाए, विदेश जाया जाए। 2014 के बाद से ये ट्रेंड जो है इसने जोर पकड़ा है और आज की तारीख में हरियाणा का युवा पलायन की तरफ अग्रसर हो गया है। इस पर आप कटें।
देखो, पलायन एक भेड़ चाल कहेंगे हम। लोग एक दूसरे को देखकर भागते हैं विदेशों की तरफ, लेकिन विदेशों के अंदर इतना जाकर उनको महसूस होता है कि भी उन्होंने अपने जीवन की सबसे बड़ी गलती जो करी है इन देशों में आकर के, चाहे हम कनाडा की बात करें, जो लोग जा रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया की बात करें, बेरोजगारी स्तर इतना अधिक है, वहां जाकर वो छः छः महीने घूमते रहते हैं लेकिन रोजगार उनको नहीं मिलता। जितने रोजगार की नए नए साधन उपलब्ध करवाने की काम हरियाणा सरकार कर रही है, केंद्र सरकार कर रही है, और मुझे लगता है कि भी आने वाले समय में बाहर से लोग हरियाणा के अंदर या भारत के अंदर विभिन्न राज्यों के अंदर आगे काम करने के लिए लोग आने शुरू होंगे।
पर, पर जो विदेश जा रहे हैं उनके माता पिता, उनके परिवार ये कहते हैं कि जी यहाँ पे कुछ फ्यूचर नहीं नजर आ रहा था इसलिए बाहर जा रहे हैं।
फ्यूचर देखो, जो काबिल लोग हैं, मैं बात कर रहा था डेढ़ लाख नौकरियों के, जो काबिल लोग हैं, पहले तो बच्चों को महसूस हुआ कि भी हमें अगर हम अपनी काबिलियत के बिहाफ पे नौकरियां हमें मिल जाएंगी। आज उनके माँ बाप को भी ये एहसास हुआ है कि ये सरकार जो है काबिल बच्चों को ही नौकरियों पे रख रही है। जो काबिल हैं, जो शिक्षा के अंदर जो टेस्ट है उसको पास करेंगे, उन्हीं बच्चों को रख रहे हैं। तो आज अगर किसी का बच्चा नौकरी के लिए अप्लाई करता रह जाता है तो उनको सरकार को दोष नहीं देते वो माँ बाप, वो कहते हैं कि भी मेरे बच्चे के अंदर कोई ना कोई कमी रही होगी जिस वजह से वो रह गया।
यानी आप ये कह रहे हैं कि जो आप आप ये कह रहे हैं कि जो विदेश जा रहे हैं वो काबिल नहीं थे इसलिए विदेश जा रहे हैं।
नहीं नहीं, काबिल मैं वो नहीं कह रहा हूं कि वो काबिल नहीं थे, काबिल होंगे, लेकिन एक होड़ लग जाती है, भेड़ चाल है कि लोगों को लगता है कि भी बाहर जाकर हमें आसानी से पैसा मिल जाएगा। जो बच्चा यहाँ आठ घंटे काम करने के लिए उसको लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा काम मुझे करना पड़ेगा, वहाँ अठारह अठारह घंटे जाके काम करते हैं और एवरेज लगा लें, अगर अठारह घंटे काम अगर वो अपने हरियाणा में या भारत में करे तो उससे अधिक पैसा वो कमा सकता है।
आपके विपक्षी एक इल्जाम लगातार आप पर लगाते हैं कि जितनी नौकरियां इस सरकार ने दी हैं कोई भी ऐसी नहीं है जो एक बार में क्लियर हो गई हो, सब या तो अदालत में फंसी हुई पड़ी हैं, प्रोसेस जो है अदालत में रुक गए हैं, जाके अदालत ने कहीं ना कहीं रोक लगा दी है, या वो आगे ही नहीं चल पाए, या 2014 में किसी नौकरी का फार्म भरवाया गया था उसका एग्जाम 2019 में जाकर हो रहा है, ऐसे भी हालात बने।
जो ये इल्ज़ाम विपक्ष वाले लगा रहे हैं, मैं सबसे बड़ा दोषी उन्हीं लोगों को मानता हूं। जब किसी प्रक्रिया को हम पूरा करते हैं, उस प्रक्रिया के अंदर जब उनके जो गुर्गे, जो उनके जो लोग होते हैं पार्टी के, उनके जो पदाधिकारी होते हैं, उनके माध्यम से वो कोर्ट में चले जाते हैं उनको लेकर। और आपको ध्यान होगा कि जब 2014 में सरकार बनी थी, 16 के अंदर हाई कोर्ट ने फटकार लगाई थी ऐसे लोगों को, ऐसी गैंगों के ऊपर जो बार-बार किसी ना किसी भर्ती को लेकर वहां जा रहे थे, रोक लगाने के लिए सिफारिश कर रहे थे, अपील कर रहे थे, उनको फटकार लगा दी गई थी। और परसों भी जो नौकरियां 20,000 रिजल्ट आया वो भी फंसी हुई नौकरियां थी जो हाई कोर्ट में से फटकार लगी थी। यहाँ से वो निराश होकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे और सुप्रीम कोर्ट ने भी उन नौकरियों को बहाल किया है और 20,000 लोगों को परसों नौकरी देने का काम सरकार ने किया है। सरकार की मंशा क्लियर है, वो काबिल लोगों को काम देना चाहती है, लेकिन विपक्ष कहीं ना कहीं अड़ंगा डालना चाहते हैं। उनको लगता है कि भी हमारे 70 सालों के इतने लंबे शासन में नहीं हम इतनी नौकरी दे पाए जितनी नौकरियां भाजपा पिछले 9.5 सालों में दे रही है।
हम्म, चलिए राजनीति की बात करते हैं। Haryana में यह कहा जाता है कि अगर 2019 के चुनाव में दुष्यंत चौटाला साथ ना आते तो सरकार बनना मुश्किल था, जेजेपी साथ ना आती तो सरकार नहीं बन पाती। 2024 में आ गए हैं अब आप जैसे युवा को एक कमान दी गई है युवा मोर्चा की। उस हालात में जब आप गठबंधन की सरकार चला रहे हो, ऐसे में लोगों के बीच में जाना, और जब पार्टी ने ये लाइन क्लियर कर दी हो कि अब पीएम के चेहरे पर कम से कम स्टेट के इलेक्शन नहीं लड़े जाएंगे, पार्टी के नाम पर लड़े जाएंगे, ऐसे में मुख्यमंत्री के नाम पर चुनाव और भारतीय जनता युवा मोर्चा की जिम्मेवारी कितनी बड़ी हो जाएगी?
हमारा पार्टी का फंडा क्लियर है, किसके साथ हमारा समझौता है किसके साथ नहीं है, इस विषय पे संगठन नहीं पड़ता। समझौता जो है सरकार के स्तर के ऊपर समझौता है, ना कि संगठन के अंदर कोई समझौता हुआ है। वो लोग अपना काम कर रहे हैं, अपनी पार्टी का काम कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी अपना काम कर रही है, उसका युवा विंग भारतीय जनता युवा मोर्चा अपना काम कर रहा है। हम लोगों के बीच में जा रहे हैं, जो हमारी केंद्र की और प्रदेश की उपलब्धि है उन लोगों को जन जन तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। ठीक है कि भी हमारे साथी हैं, लेकिन हमारा काम स्पष्ट है कि भी हमारी जो नीतियां, हमारा लक्ष्य है, उस लक्ष्य को लेकर अंत्योदय का जो उदय का एक लक्ष्य लेकर भारतीय जनता पार्टी चलती है कि अंतिम व्यक्ति पर जो खड़ा व्यक्ति है उसको लाभ कैसे दिलवाया जाए, उसके ऊपर युवा मोर्चा काम करता है, जागरूक करने का काम करता है। जगह जगह जाकर हम नुक्कड़ सभाएं करते हैं और एक बड़ा अभियान अभी हम चलाने वाले हैं युवा चौपाल, जिसमें Haryana के प्रत्येक गांव के अंदर युवा मोर्चा एक सौ से अधिक युवाओं की एक चौपाल लगाने वाला है। 10 सालों के अंदर केंद्र के काम, प्रदेश के काम और क्या-क्या योजना युवाओं के लिए सरकार लेकर आई है, किस तरह हम उसका लाभ दिलवा सकते हैं, और जितने भी लाभार्थी लोग हैं हमारे, उन सब लोगों से भी मिलकर ये जानने की कोशिश करेंगे कि भी आज आपको नौकरी मिली है, पहले नौकरी के लिए क्या था, नेताओं के चक्कर थे, पैसे देने पड़ते थे। आज बिना पर्ची और खर्ची के आदरणीय मनोहर लाल जी के नेतृत्व में युवाओं को नौकरी मिल रही है। एक आस पैदा हुई है कि भी आपको किसी के चक्कर काटने की जरूरत नहीं है। पहले लोग सिर्फ नेताओं के चक्कर ही नहीं काटते थे, अपनी जमीन को गिरवी रखकर बेचकर वो अपने बच्चे की नौकरी की उम्मीद लगाया करते थे। आज उनको उम्मीद ये है कि भी बच्चा को सिर्फ अगर हम लाइब्रेरी में के लिए भेज देंगे, पढ़ने के लिए उनको अच्छी संस्थान के अंदर भेज देंगे तो वो जरूर नौकरी मिलेगी उसको। आज ऐसे खिलाड़ियों का खिलाड़ी आज पूरे बात करें भारतवर्ष की सबसे अधिक खिलाड़ी अगर मेडल जीत के आ रहे हैं तो Haryana के आ रहे हैं। उनको जो सुविधा चाहिए थी, इंटरनेशनल लेवल की सुविधा Haryana सरकार उनको देने का काम कर रही है।
फिर Haryana के खिलाड़ियों को प्रदर्शन करना पड़ता है जंतर मंतर पे जाके,
वो उनका व्यक्तिगत एक निर्णय है।
आरएसएस का Haryana में एग्जिस्टेंस 2014 से पहले उतना बड़े स्तर पर नहीं था और ये माना जाता है कि आरएसएस जहां पर बहुत बड़े स्तर पर नहीं है वहां बीजेपी के लिए चैलेंजेस और बड़े हो जाते हैं बतौर पार्टी। अब आप 2024 तक आ गए हैं, 2024 ही 10 साल आपकी सरकार रही है। ऐसे में भारतीय जनता युवा मोर्चा को एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में या ऑर्गेनाइजेशन के एक पार्ट के रूप में एस्टेब्लिश करना, पहला चैलेंज आप क्या फेस करते हैं जब आप ग्राउंड पे लोगों के बीच में जा रहे हैं, अभी युवाओं के बीच में खास करके जाते हैं?
लोगों की 10 साल के अंदर जब हम निरंतर सरकार में हो जाते हैं तो लोगों के मन के अंदर भाव और उनकी इच्छा शक्ति जो है वो बढ़ जाती है। उनको लगता है कि भी हम निरंतर लंबे समय से सरकार में काम कर रहे हैं तो किसी तरह का कोई लाभ हमें मिले। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो कार्यकर्ता है, यही भावना को लेकर कि युवाओं के बीच में जाएं कि सबसे पहले हम अपने देश के बारे में सोचें, अपने राष्ट्र के बारे में सोचें, फिर अपनी पार्टी के बारे में सोचें और अंतिम में अपने आप को रखें। लेकिन अन्य पार्टी और अन्य दलों के अंदर क्या होता है, क्योंकि परिवार की पार्टियां सारी, वो पार्टियां सिर्फ और सिर्फ पहले अपना घर भरती है, अपने बारे में सोचती है, फिर उसके बाद अपनी पार्टी के बारे में सोचती है और देश के बारे में मुझे नहीं लगता कि भी भारतीय जनता पार्टी के अलावा कोई पार्टी सोचती भी है, क्योंकि सभी पार्टियों को ये रहता है कि वो अपने आप से और अपने परिवार से बाहर ही निकल पाए। मैक्सिमम जो पार्टी Haryana में लंबे समय से राज करती आई हैं वो एक परिवार की पार्टी तो है। आज कांग्रेस भी एक परिवार की पार्टी होगी, चार, यही नहीं समझ में आ रहा कांग्रेस किसको कहें, चार धड़ों के अंदर बंटी हुई कांग्रेस नजर आ रही है। एक बाप बेटा दोनों वो कहते हैं कि भी मुख्यमंत्री भी हम बनेंगे, उप मुख्यमंत्री भी हम बनेंगे, लोकसभा के चुनाव आएंगे तो बाप भी लड़ेगा बेटा भी लड़ेंगे। और मैं ये कहता हूं कि भी आप सिर्फ उन्हीं दो सीटों पे ही क्यों उलझे हुए हो? जब आप मुख्यमंत्री बनने का दावा करते हैं तो उसके अलावा भी तो आठ सीटें और बच जाती हैं, तो आप उस एरिया से बाहर क्यों निकलते?
क्यों अपने बेटे को अपने आपको जो लगता है कि सबसे सेफ जोन है उसी सेफ जोन में क्यों झोंकते हो? ठीक है, तो मैं तो यही कहता हूं कि भी वो दी पंचर है जिसको लेकर वो घूम रहे हैं ताकि और कहीं जाकर उसकी हवा ना निकल जाए, ऐसा काम करने का वो काम कर रहे हैं। तो ये है कि परिवारवाद को खत्म करने का काम जो बीड़ा उठाया है भारतीय जनता पार्टी ने उठाया। मुझ जैसे एक सामान्य परिवार का बच्चा आज अगर युवा मोर्चा प्रदेश की कमान संभाल सकता है, मेरे परिवार में कोई पीछे राजनीति में नहीं था, कोई किसी ने पंचायत तक का चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन वो उनके मन में भाव है कि राजा का बेटा ही राजा बने, ऐसा नहीं है। एक परिवार के व्यक्ति ठीक है काबिल हो, आप फील्ड के मास्टर हो, ठीक है आपके फादर साहब राजनीति के अंदर है, लेकिन आपकी एक पहचान होनी चाहिए अलग। ठीक है, सिर्फ ये नहीं कि भी बाप का बनाया हुआ एक एरिया है जहां उसकी पकड़ मजबूत है वहीं आप चुनाव लड़े, वहीं चुनाव क्यों नहीं, वो चुनाव लड़ने के लिए और जगह क्यों नहीं जा रहा।
बिल्कुल, इस बार के चुनाव में अभी चुनाव का साल शुरू हुआ और किसानों ने एक बार फिर से कह दिया कि हम तो दिल्ली जा रहे हैं। कहीं ना कहीं BJYM के ऊपर भी एक पार्टी की तरफ से ऐसी कोई गाइडलाइन रहती है कि आप जाएं और बातचीत करें, किसानों से मिलें जाकर, क्योंकि हरियाणा के किसान और पंजाब के किसान, आपको याद ही होगा कि 2020 में किस तरह का आंदोलन रहा है, किसान आंदोलन, और दोनों राज्यों के किसान बढ़ चढ़कर उसमें हिस्सा ले रहे थे।
भारतीय जनता युवा मोर्चा का प्रत्येक कार्यकर्ता जो सही नीति है और जो सही योजना है, जो काम केंद्र सरकार ने किसानों के लिए हित में किए हैं, छह हजार रुपये सीधे उनको सम्मान भत्ता देने का काम आदरणीय मोदी जी कर रहे हैं। और भी एमएसपी, सबसे अधिक एमएसपी हरियाणा के अंदर फसलों पे दी जाती है, और साथ लगता कोई प्रदेश ऐसा नहीं है जितनी मैक्सिमम फसलों के ऊपर एमएसपी देने का काम हरियाणा सरकार कर भी रही है। तो लोगों को जागरूक करने की जरूरत है। पहले भी लोगों को बीच में हम लोग गए थे, लेकिन अगर ऐसी कोई बात आती है तो हम हमने बताया आपको भी गांव चौपाल का जो हम कार्यक्रम कर रहे हैं, युवा चौपाल का, प्रत्येक गांव के अंदर किसान भाई तो बसे हैं, उन लोगों से बात करेंगे कि सरकार आपके लिए ये सोचती है, और लोगों को एहसास भी हुआ है, हर तबके को एहसास हुआ है, गरीब मजदूर सभी तबके को, कि ये पहली सरकार है जो आपके बारे में सोचती है। कोरोना काल आपको ध्यान होगा, कोरोना काल के अंदर जब हाहाकार मचा हुआ था पूरे विश्व के अंदर, भारत एक ऐसा देश था जिन्होंने समय पर इसको संभाला भी, घर घर छियासी करोड़ लोगों के घरों पर भोजन भेजने का काम किया, राशन देने का काम किया, सभी को वैक्सीन लगाने का काम किया, और एक ही डोज नहीं तीनों डोज लगाने का काम किया। उसके साथ बहुत सारे देशों के पास भी उन्होंने वैक्सीन भेजने का काम किया। तो आज किसान जो है वो समृद्ध हो रहा है, आज होला पहले 2014 से पहले आपको ध्यान होगा दो रुपए के, पांच रुपए के, दस रुपए के चेक बांटे जाते थे, आज ऐसा नहीं है। तो लोगों को अंतर समझ में आता है।
चलिए, आप कहीं ना कहीं ये फर्क समझाने की कोशिश करेंगे और इस चुनावी वर्ष में जब किसान आंदोलन की बात कह रहा है तो किसान आपकी बात को कितना समझेंगे ये भी देखना होगा। बहुत शुक्रिया Yogender Sharma जी हमसे बातचीत करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।
तो ये थे Yogender Sharma, भारतीय जनता युवा मोर्चा Haryana के प्रदेशाध्यक्ष हैं। जिम्मेवारी बहुत बड़ी है और चुनावी वर्ष में क्योंकि जिम्मेवारी मिली है, चुनावी वर्ष और चुनावी वर्ष भी ऐसा जिसमें लोकसभा के चुनाव भी होंगे और विधानसभा के चुनाव भी होंगे, तो डबल जिम्मेदारी, डबल जिम्मेदारी में डबल इंजन की सरकार के काम को कैसे लोगों तक लेके जाएंगे, ये उनके सिर पर जिम्मेदारी रहेगी। फिलहाल हमारी खास पेशकश में इतना ही, इजाजत दीजिए।